जिन्दगी में ऐसा बहुत बार होता है जब आपके आसपास वाले आपके साथ वाले progress कर रहे होते हैं लिकिन आप कुछ भी नहीं कर पाते हैं आगे बढ़ी नहीं पाते हैं जिन्दगी में वही के वही अटके रह जाते हैं तब आपके दिमाग में self doubt आने लगता है कि मैं ऐ कोई अपने फादर के बिजनस में हेल्प कर रहा है सब लाइफ में आगे बढ़ने की सोच रहे हैं लेकिन आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं उस टाइम पे ना अंदर से निराशा आने लगती है सोच लगते हैं कि अब क्या बचा हैं जिन्दिगी में मैं अपने आपको खतम क्यों ना कर लो अगर आपके साथ भी ऐसी कोई प्रॉबलम है तो आज की स्टोरी बहुत ध्यान से सुड़िएगा ऐसी एक लड़का था उसके साथ वाले सभी प्रोग्रेस कर रहे थे आगे बढ़ रहे थे लेकिन उसका कुछ नहीं हो पा रहा था वो कोशिशे कर रहा था लेकिन कुछ भी नहीं निकल पा रहा था तो इसी तरह से उसने सोचा कि क्यों ना मैं सब कुछ छोड़ चाड़के निकल जाओं यहां से गहीं दूर चला जाओं तो एक दिन वो अपना घर चोड़ता है और जंगल की तरफ निकल जाता है चलते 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 जब वो ठक जाता है तो वो एक जगा ठक के हार के बैड़ जाता है तो वो अपने आप से बात करने लगता है वो कहने लगता है कि हे भगवान हे खुदा मैंने ऐसे क्या गलती कर दी मैं ऐसी क्या गलती कर रहा हूँ कि मेरी प्रोग्रेस नहीं हो पारी है मैं आगे नहीं बढ़ पार हूँ reason क्या है मुझे कारण बताओ नहीं तो मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि मैं अपने आपको खतम क्यों न कर लूँ मैं निराश होते जा रहा हूँ मुझे बताओ पता है जब अंतिम चण होते हैं तो अंदर से आवाज आती है जवाब आते हैं बस सुनने वाला चाहिए कोई तो उसके अंदर से भी आवाज आई और मेरा ऐसा मानना है कि ऐसे एक शड़ों में जब अंदर से आवाज आती ही न तो वो message, वो संदेश उपर वाले का होता है तुसको अंदर से आवाज आई कि तुम अपनी जिंदिकी से बहुत निराश लग रहे हो तुम आसपास क्यों नहीं देखते हैं क्या पता आसपास देखने से तुमें तुम्हारी problem का solution मिल जाए जिस वज़े से तुम निराश हो, उस निराशा से तुम बाहर निकल जाओ तो वो आसपास देखता है इदर उदर देखने से इस तरफ उसे एक जाड़ी नजर आती है एक लंबी, चोड़ी, उची, जाड़ी, हरी-भरी और जब वो इस तरफ देखता है तो एक छोटा सा बीज धर्ती की छाती फाड़ के बस अंकुरी थोरा होता है तो वो दोनों चीज़े जब वो देखता है एक तरफ जाड़ी देख रहे हो, एक तरफ छोटा सा अंकुरी बीज देख रहे हो क्या तुम्हें पता है कि मैंने इन दोनों को एक ही समय पे लगाया था जिहां एक ही समय पे लगाया था और जब उसने सुना कि एक ही समय पे लगाया था तो उस साइड में जो जाडी थी उसने तो बहुत प्रोग्रेस कर ली, वो बहुत ऊपर चली गई है, लेकिन बीज एक ही समय में लगाने के बावजूद भी अभी अंकुरित हो रहा है, उसकी प्रोग्रेस इतनी कम क्यों, उसके मन में ये दिमाग में सवाल आता है, तो फिर जो उसकी आउटर प्रोग्रेस होती है, वो बहुत जबरदस्त होती है, बहुत अच्छी होती है, आप अपनी प्रोग्रेस से किसी और की प्रोग्रेस की कमपैरिजन मत करो, सबकी कंडीशन सेम नहीं होती, दूसरा, भले ही दूसरे प्रोग्रेस कर रहे हूँ, आप भी जो आपको मजबूत बनाने के लिए आपको सक्षम बनाने के लिए आपकी प्रोग्रेस के लिए वो आपकी परिक्षा ले रहा हूँ लेकिन एक दिन में वक्त आएगा वो वक्त आएगा जब आप पूरी तरह से तैयार होगे तो आपको वो उस लेवल की प्रोग्रेस देगा जब वास पास के लोग आपको देखते रह जाएंगे तो मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि निराश मतों जिंदगी में कुछ नहीं मिल पा रहा है तो धेरे रखो आगे बढ़ते रहो धेरे धेरे ही सही एक दिन ऐसा आएगा जब आप धेरे रखोगे और हार नहीं मानोगे तो उस दिन उपर वाला भी आपके लिए किस्मत के सारे दरवाजे खोल देगा इसलिए वो कहते हैं न कि किस्मत भी उसी का साथ देती है जो बहद्दूर होते हैं डटे रहते हैं और कभी हार नहीं मानते So do not quit